स्वागत है दोस्तों, मैं हूं Gourav Jain, आप देख रहे हैं uniqueguru687। ये है हम लोग का profit and loss का पार्ट थ्री। इसमें एक्सरसाइज हम लोग वन बी का ग्यारह नंबर से डिस्कस करेंगे। इसका आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि पार्ट वन और पार्ट टू देख के आए, तभी ये वीडियो आपको अच्छा से समझ में आएंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ। A man sell an article at a profit of twenty percent. एक आदमी एक अपने आर्टिकल को बेच रहा है ट्वेंटी परसेंट profit करके। इसका मतलब ये है कि Cost Price से Selling Price जो है वो ट्वेंटी परसेंट ज़्यादा है। इस सिचुएशन में ट्वेंटी परसेंट हमारा profit हो रहा है। If he had bought it 10% less and sold it 30 less, he would give 25%. अगर वो दस परसेंट कम में खरीदता, मतलब पुराने Cost Price से नया Cost Price दस परसेंट कम है, और उसको तीस रुपये में बेचता, तीस रुपये कम में बेचता, मतलब पुरा-, पुराने Selling Price से नया Selling Price तीस रुपया कम है, uh, he would have gained 25%, और उसको इस सिचुएशन में profit हो रहा है 25%। तो वो find the cost price of the article. तो आर्टिकल का Cost Price कितना था ये हमें बताना है, ठीक है। तो हम लोग को Cost Price पता नहीं है, तो लेट मान लेते हैं कि Cost Price हमारा हंड्रेड है। लेट मान लेते हैं कि Cost Price कितना है, हंड्रेड है। Selling Price में हमारा क्या है, ट्वेंटी परसेंट profit है, तो Selling Price निकालेंगे। Selling Price का फॉर्मूला है cost price plus profit. Cost price है हमारा हंड्रेड और profit है ट्वेंटी परसेंट। ट्वेंटी परसेंट किसका, Cost Price का। तो Cost Price हमारा हंड्रेड है, तो हंड्रेड का ट्वेंटी परसेंट हमारा ट्वेंटी रुपीज़ ही आएगा। तो हंड्रेड प्लस ट्वेंटी हो गया हमारा वन हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़। तो पहला सेलिंग Cost Price हो गया हंड्रेड और पहला Selling Price हो गया वन हंड्रेड ट्वेंटी। अब आ गया हमारा दूसरा Cost Price. दूसरा Cost Price क्या है, पहले Cost Price से दस परसेंट कम है। तो पहला Cost Price हंड्रेड और हंड्रेड का दस परसेंट आ गया हम लोग का दस रुपये, यानी कि दस रुपया कम। तो हंड्रेड से दस रुपया कम यानी कि नब्बे रुपया। मतलब ये नया Cost Price हमारा कितना है, नब्बे रुपया है। अब आया हमारा, अ, नया Selling Price. तो नया सेल, अ, नया जो Selling Price है ये नए वाले Cost Price से ट्वेंटी फाइव परसेंट ज़्यादा है, क्योंकि यहाँ पे ट्वेंटी फाइव परसेंट profit हो रहा है। तो हम लोग नया Selling Price यानी कि सेकंड Selling Price निकाल ले रहे हैं। तो cost, uh, cost price plus profit, cost price है हमारा नाइन्टी, profit है हमारा ट्वेंटी फाइव परसेंट, तो ट्वेंटी फाइव परसेंट हम लोग निकालेंगे नाइन्टी का। तो ट्वेंटी फाइव वन जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फोर जा हंड्रेड, फोर से नाइन्टी को हम लोग डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा हम लोग को ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव। दोनों को ऐड कर दिया, आ गया हमारा, अ, वन हंड्रेड ट्वेल्व पॉइंट फाइव। तो पहला Selling Price आया हमारा एक सौ बीस और दूसरा Selling Price आया वन हंड्रेड ट्वेल्व पॉइंट फाइव। मतलब हम लोग का Selling Price का डिफरेंस, हम लोग अब निकालेंगे Selling Price का डिफरेंस। Selling Price का डिफरेंस मतलब दो तो Selling Price दिया है, बड़े वाले से छोटे वाले को माइनस करना है। तो बड़ा है एक सौ बीस, छोटा है एक सौ वन हंड्रेड।
112.5, इससे 120 से 112.5 को माइनस किए तो आ गया हमारा 7.5। तो जब हम लोग Cost Price 100 मान के चले उस समय में Selling Price का डिफरेंस आया 7.5, लेकिन क्वेश्चन में Selling Price का डिफरेंस दिया है 30 रुपीज़। तो हम लोग को ये देखना है कि जब Selling Price का डिफरेंस 30 होगा तो उस सिचुएशन में Cost Price कितना होगा। तो देखिए जब हम लोग Cost Price को 100 लेके चल रहे हैं उस सिचुएशन में Selling Price का डिफरेंस आ रहा है 7.5 रुपीज़। हमको Selling Price का डिफरेंस पता है 30 होना चाहिए, तो जो हमको पता है उसको हम पहले 1 करेंगे तो 7.5 जो वहाँ इंटू में इक्वल टू किधर आएगा, डिवाइड हो जाएगा। 1 में कितना इंटू करेंगे कि 30 होगा, 30 इधर 30 इंटू किए तो इधर भी हम लोग 30 इंटू करेंगे। अब क्या पॉइंट हटा देंगे, तो पॉइंट हटा देंगे तो क्या हो जाएगा, बाय में 10 आ जाएगा। अच्छा ये जो बाय में 10 है ये बाय का बाय है, तो बाय का बाय हम लोग का क्या हो जाता है, इंटू हो जाता है, तो बोल के ये हमारा 10 इंटू साइड में चले जाएगा। 15 से काट रहे हैं, 15 टू जा 30, 15 फाइव जा 75, फिर 5 वन जा 5, 5 टू जा 10, 2 इंटू 2 4, 4 इंटू 100 हो गया हमारा 400। तो इससे हमको समझ में आ गया कि जब हम Selling Price का डिफरेंस 30 लेके चल रहे हैं तो Cost Price हमारा कितना होना चाहिए, 400 होना चाहिए। तो यही हम लोग का क्वेश्चन पूछा था, तो हमारा आंसर आ चुका है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब आ गया हमारा क्वेश्चन नंबर 12। क्वेश्चन नंबर 12 में बोला है a man sell his house at a 5% profit. एक आदमी अपना घर को बेच रहा है 5% profit करके, मतलब Cost Price Selling Price के बीच 5% profit है। If he sell it 250 less, अगर वो 250 रुपया कम में बेचता, मतलब और एक तो Selling Price है वो पुराने वाले Selling Price से 250 रुपया कम है, पुराने Selling Price से नया Selling Price 250 रुपया कम है। He will gain three one by three, three by four percent. और इस सिचुएशन में इसको profit हो रहा है three, three by four percent profit हो रहा है। तो determine the cost of the house. तो ये बताइए कॉस्ट कितना था, मतलब Cost Price कितना था घर का। तो Cost Price हम लोग को नहीं पता, तो लेट मान लेते हैं कि Cost Price हमारा कितना है, 100 है। पहला Selling Price क्या है, 5% profit है। तो Selling Price का फॉर्मूला है cost price plus profit. Cost price 100, profit है 5%, किसका, Cost Price का। Cost Price 100 है तो 100 का 5% 5 रुपीज़ ही आएगा, तो 100 प्लस 5 हो गया हम लोग का 105 रुपीज़। उसी तरीके से हमारा नया दूसरा Selling Price, ये पहला Selling Price था, अब ये हमारा दूसरा Selling Price है। Selling Price का वही formula, cost price plus profit. यहाँ भी Cost Price वही है, सेम है, 100 ही है। Profit यहाँ three, three by four percent है, थ्री, थ्री बाई फोर मतलब four into three twelve into, uh, plus three, fifteen by four है, मतलब फिफ्टीन बाई फोर परसेंट हमारा profit है। तो फिफ्टीन बाई फोर परसेंट मतलब बाय में 100, किसका निकालना है, 100 रुपीज़ का, इंटू 100, इंटू का दो जीरो डिवाइड का दो जीरो कटा, 15 को हम लोग 4 से डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा हम लोग का 3.75। तो दोनों को ऐड कर दिए तो हमारा आ गया 103.75।
तो ये हमारा आ गया दो, दो, दोनों SELLING PRICE निकाल लिया हम लोगन। तो दोनों SELLING PRICE का हम लोग का डिफरेंस आ रहा है। देखिए पहला SELLING PRICE है हमारा 105, दूसरा SELLING PRICE है 103.75। बड़ा से छोटा को घटाएंगे तो आ जा रहा है हमारा 1.25। ये आ गया हमारा SELLING PRICE का डिफरेंस। तो जब हम लोग COST PRICE 100 लेके चल रहे थे, 100 लेके चल रहे थे, उस सिचुएशन में SELLING PRICE का डिफरेंस आ रहा 1.25। हम लोग को ये देखना है कि जब SELLING PRICE, दोनों SELLING PRICE का डिफरेंस 250 होगा, उस सिचुएशन में COST PRICE कितना होगा। तो जब हम लोग COST PRICE 100 रुपया लेके चल रहे थे तो SELLING PRICE का डिफरेंस आ गया हम लोग का 1.25। जो चीज़ हमको पता है, हमको क्या पता है, SELLING PRICE का डिफरेंस पता है, जिसको जो पता है उसको हम लोग 1 करेंगे तो ये 1.25 जो हमारा वो इंटू में है इधर आके डिवाइड हो जाएगा। फिर 1 में कितना इंटू करेंगे, 250 होगा, 250, तो इधर साइड 250 इंटू कर रहे हैं तो इधर भी हम लोग 250 इंटू करेंगे। अभी देखिए यहाँ पॉइंट लगा हुआ है, पॉइंट हटाएंगे तो क्या है, दो डिजिट के पहले पॉइंट है तो बाय में 100 आ जाएगा। और ये बाय में, बाय का बाय में है, बाय का बाय हमारा क्या हो जाता है, इंटू हो जाता है, बाय का बाय इंटू हो जाता है। फिर काटेंगे 25 4 जा 100 और 25 5 जा 125, फिर 5 से काटेंगे 5 1 जा 5, 5 5 जा 25, ये जीरो पर चला गया। 50 इंटू 4 200, 200 पे दो जीरो, 200 और इंटू 100 हो गया हम लोग का 20,000। तो ये हमको समझ में आ गया, जब SELLING PRICE का डिफरेंस 250 होगा तो उस सिचुएशन में COST PRICE हमारा कितना होगा, 20,000। क्वेश्चन में SELLING PRICE का डिफरेंस टू, अ, 250 दिया था, मतलब COST PRICE कितना हो रहा होगा, दो बीस हज़ार रहा होगा। चलिए ये क्वेश्चन भी हमारा हो गया। हम लोग करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए अब आ गया हमारा question number 13। A radio was sold at a profit of 12%। एक रेडियो 12% profit करके बेचा जा रहा है, मतलब COST PRICE और SELLING PRICE के बीच में हमारा 12% profit है, ये भी 12% profit है। If he, if the cost price had been 10% less and selling price rupees 1 more, अगर COST PRICE हमारा 10% कम होता, मतलब पुराना COST PRICE से नया COST PRICE 10% कम होता और SELLING PRICE 1 रुपया ज़्यादा होता, 1 रुपया ज़्यादा होता, मतलब पुराने SELLING PRICE से नया SELLING PRICE 1 रुपया ज़्यादा है, uh, he would have made a profit of 25%। तो इस सिचुएशन में इसको profit होता 25% profit होता। Find the cost price and selling price to gain 20%। तो ये बताइए कि COST PRICE कितना है और SELLING PRICE कितना होगा अगर हमारा profit रहे 20%। चलिए यहाँ भी हम लोग को पहले क्या निकालना है, COST PRICE ही निकालना है हर सी क्वेश्चन की तरह। COST PRICE हम लोग को पता नहीं है, लेट मान लेते हैं कि COST PRICE हमारा कितना 100 है, तो उस सिचुएशन में ये SELLING PRICE हमारा कितना हो गया, cost price plus profit. Cost price है 100, profit हमारा 12% है, तो हम लोग निकालेंगे 12% किसका, COST PRICE का। तो 100 का 12% आ गया 12 रुपीज़, तो 100 प्लस 12 हो गया हम लोग का 112। पहला SELLING PRICE आ गया 112। फिर हमारा दूसरा COST PRICE।
तो दूसरा Cost Price पहले Cost Price से 10% कम है, तो पहला Cost Price हमारा 100, फिर 10% निकालेंगे 100 का और उसको माइनस कर देंगे, तो 100 का 10% आया 10 रुपया, यानी कि 100 से 10 रुपया कम, यानी कि नया Cost Price हमारा 90 रुपया है। यहाँ पे नए Cost Price और नए selling price में 25% profit है। तो selling price का फॉर्मूला है second selling price, cost price plus profit. नया Cost Price है 90 और हमारा profit यहाँ पे कितना है 25% है। 25% निकालेंगे किसका, 90 का। 25 वन जा 25, 25 फोर जा 100, 4 से 90 को डिवाइड करेंगे तो हमारा आ जाएगा 22.5। दोनों ऐड कर दिए तो आ गया हम लोग का 112.5। तो देखिए पहला selling price आया हमारा 112 और दूसरा selling price आ गया 112.5। तो हमारा दोनों selling price का डिफरेंस निकालने के लिए बड़ा से छोटा माइनस कर देंगे। बड़ा है 112.5 और छोटा है 112, तो आ गया हम लोग का 0.5। ये हो गया हमारा selling price का डिफरेंस। कब? जब हम Cost Price 100 लेके चले, मतलब जब हम Cost Price 100 लेके चल रहे हैं उस सिचुएशन में selling price का डिफरेंस आ रहा है 0.5। तो हमको ये बताना है अगर selling price का डिफरेंस 1 होता तो Cost Price कितना होता। तो देखिए जब Cost Price हम 100 लेके चल रहे हैं उस सिचुएशन में selling price का डिफरेंस आ रहा है 0.5, पर selling price का डिफरेंस होना चाहिए 1। तो जो चीज़ हमको पता है उसको हम लोग 1 करेंगे तो ये हमारा 0.5 जो वहाँ इंटू में है इधर आके डिवाइड हो जाएगा। अभी इसमें और कुछ करने का दरकार नहीं क्योंकि selling price तो हमारा 1 हो चुका। Cost Price कितना है ये हम लोग को जानना है। इसका पॉइंट हटाएंगे तो हमारा बाय में आ जाएगा 10। अच्छा ये बाय का बाय जो होता है वो हमारा इंटू हो जाता है, तो 10 हमारा इंटू हो जाएगा। और 0.5 मतलब क्या हो गया, 5 ही हुआ कोई भी नंबर से पहले, 5 वन जा 5, 5 टू जा 10 और 2 इंटू हंड्रेड हो गया हमारा 200 रुपीज़। तो इससे हमको समझ में आ गया कि जब selling price का डिफरेंस 1 होगा, क्वेश्चन में हमारा selling price का डिफरेंस 1 था, इसका मतलब हमारा Cost Price कितना रहा होगा, 200 रुपया रहा होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 13 हो गया, अब करेंगे क्वेश्चन नंबर, अच्छा 13 का ये आधा हुआ, हम लोग Cost Price निकाल लिए, 200 रुपया निकला। हमको ये भी बताना है साथ में कि selling price कितना होगा अगर profit हमारा 20% है। तो selling price निकाल लेते हैं। Selling price का फॉर्मूला है cost price plus profit. Cost price अगर 200 है, रियल Cost Price 200 है, profit कितना 20%, 20% किसका 200 का, क्योंकि Cost Price 200 है, इंटू का 2 जीरो डिवाइड का 2 जीरो कट गया, तो 20 प्लस 2, 20 इंटू 2 हो गया 40, तो 200 प्लस 40, 240 रुपीज़ आ गया हमारा selling price. ठीक है, तो अब हमारा क्वेश्चन नंबर 13 कंप्लीट हो गया। अब क्वेश्चन नंबर 14 करेंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर 14 में क्या बोला, X buy radio and sell it at a profit of 10%। X एक रेडियो खरीदा और उसको 10% profit करके बेचा, मतलब Cost Price से selling price का बीच का डिफरेंस क्या है, 10% profit के बीच है 10% profit. ठीक है, if he had bought it 10% less, अगर वो 10% कम में लाता, मतलब पुराने Cost Price से नया Cost Price हमारा 10% कम है, 10% लेस है, And sold it 65 less, और उसको पैंसठ रुपया कम में बेच देता, मतलब पुराने, अ, से-, SELLING PRICE से नया SELLING PRICE हमारा पैंसठ रुपया कम है। He would have gained 15%, और इस सिचुएशन में उसको profit होता, 15% profit होता। What is the cost price? तो हमको ये बताना है कि cost price कितना होगा। तो cost price हमको पता नहीं है, लेट मान लेते हैं जो cost price है हमारा वो 100 है, तो उस हिसाब से हमारा SELLING PRICE का फॉर्मूला है cost price plus profit. Cost price है हम 100, profit है 10%, 10% निकालेंगे 100 का, 100 का 10% 10 रुपीज़ ही आएगा, तो 100 प्लस 10 हो गया हमारा 110। ये हो गया हमारा पहला SELLING PRICE या पहला cost price, दोनों। अभी हम लोग नया cost price निकाल लेते हैं, सेकंड cost price. Second cost price क्या है, प-, पहले वाले cost price से 10% कम है, पहले वाले cost price से दस, पहला वाला cost price था 100 और 100 का 10% आ गया 10 रुपया, तो 100 से 10 रुपया कम यानी कि 90 रुपया। अभी हम लोग नया SELLING PRICE निकालेंगे। नया SELLING PRICE क्या है, नए वाले cost price से 15% profit है, मतलब 15% ज़्यादा है। तो SELLING PRICE का फॉर्मूला है cost price plus profit. Cost price है 90, profit है 15%, 90 का 15%, इंटू का एक जीरो डिवाइड का एक जीरो कटा, तो हमारा 90 प्लस 15 इंटू 9 हो गया 135, बाय में बचा है 10, तो 135 बाय 10 हो गया हम लोग का 13.5, दोनों ऐड कर दिए तो आ गया हमारा 103.5। ये हो गया हमारा सेकंड SELLING PRICE। ये तो हमारा पहला SELLING PRICE, ये हमारा दूसरा SELLING PRICE। तो दोनों SELLING PRICE का डिफरेंस हम लोग देख ले रहे हैं कितना आ रहा है। तो डिफरेंस निकालने के लिए बड़ा से छोटा माइनस करेंगे, बड़ा है 110 और छोटा SELLING PRICE है हमारा 103.5, तो इन दोनों का डिफरेंस आ गया हमारा 6.5। तो जब cost price हम लोग 100 रुपये लेके चले तो हमारा SELLING PRICE का डिफरेंस आ गया 6.5। क्वेश्चन के हिसाब से SELLING PRICE का डिफरेंस होना चाहिए 65, तो जो हमको पता हम उसको 1 करेंगे। तो ये जो हमारा यहाँ पे, अ, इंटू में है इधर आके डिवाइड हो जाएगा, मतलब 100 बाय 6.5, 100 पहले से था और 6.5 जो यहाँ इंटू में था इधर आके डिवाइड हो गया। 1 में कितना इंटू करेंगे 65 होगा, 65 इधर 65 इंटू कर रहे हैं तो इधर भी हमको 65 इंटू करना है। अभी यहाँ एक डिजिट के पहले पॉइंट है, पॉइंट हटा देंगे तो क्या आएगा, बाय में 10 है ना, बाय का बाय हमारा क्या हो जाता है इंटू, मतलब 10 हमारा क्या हो जाएगा इंटू हो जाएगा। अब काटेंगे, इंटू का 65 डिवाइड का 65 कट गया, 100 इंटू 10 आ गया हमारा 1000 रुपये। मतलब हमको ये समझ में आ गया कि जब SELLING PRICE का डिफरेंस 65 होगा तो उस सिचुएशन में cost price कितना होगा, 1000 रुपया होगा। तो हमारा क्वेश्चन में SELLING PRICE का डिफरेंस 65 दिया था, इसका मतलब cost price कितना होगा, 1000 रुपया होगा। चलिए ये क्वेश्चन भी हमारा कंप्लीट हो गया। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
क्वेश्चन नंबर 15 करते हैं अब। क्वेश्चन नंबर 15 में बोला है Vinod sell a watch at 10% profit. Vinod अपना घड़ी को बेच रहा है 10% profit करके, मतलब Cost Price से Selling Price का डिफरेंस है, में है बीच में 10% profit है, ठीक है। If he had bought 15% less, अगर वो 15% कम में खरीदा होता, 15% कम में खरीदा होता, मतलब पुराने Cost Price से नया Cost Price 15% कम है, and sold it rupees 18 less, और 18 रुपया कम में बेचता, मतलब पुराने Selling Price से नया Selling Price 18 रुपया कम है। फिफ्टीन नंबर है ना, हाँ, he would have gain 20%। तो इस सिचुएशन में profit हो रहा है 20%, बताना है कि Cost Price कितना होगा। तो लेट मान लेते हैं कि जो ये Cost Price है ये 100 रुपीज़ है और ये Selling Price 10% profit है, तो Selling Price 100 plus 10% profit, 100 का 10% हो गया 10 रुपीज़, तो 100 प्लस 10 हो गया 110, ठीक है। नया Cost Price पुराने Cost Price से 15% कम है, तो नया Cost Price second Cost Price हम लिख देते हैं। तो पुराना Cost Price 100 और 15% निकालेंगे तो 100 का 15% आएगा 15 रुपया, तो 15 रुपया कम यानी कि 85 रुपीज़। अभी नया हम लोग Selling Price निकालेंगे। नया Selling Price नए वाले Cost Price से दस, अ, ट्वेंटी परसेंट ज़्यादा है क्योंकि 20% profit है। तो कॉस्ट, नया Cost Price है हम लोग का 85, profit है हमारा 20%, तो हम लोग 85 का 20% निकालेंगे तो 5 से काट दिए 17, इसको 5 से काटे 20, 20 20 कट गया, तो हम लोग का आ गया 1 बाय 1, 1 बाय 1 इंटू, तो हो गया हमारा 17। यहाँ पे 85 प्लस 17 हो गया हम लोग का 102। तो देखिए दो Selling Price है, पहला Selling Price 110 आया और दूसरा Selling Price 102 आया, तो दोनों Selling Price का हमारा डिफरेंस है 110 माइनस 102 यानी कि 8 रुपया दोनों Selling Price का डिफरेंस। तो जब हम लोग Cost Price 100 लेके चल रहे थे तो Selling Price का डिफरेंस आया हम लोग का 8 रुपया। क्वेश्चन में हम लोग का Selling Price का दिया है डिफरेंस 18 रुपया, तो हम लोग को ये देखना है कि जब Selling Price का डिफरेंस 18 होगा तो सिचुएशन में Cost Price कितना होगा। तो इसको हम लोग 1 कर दिए तो 8 हमारा जो इंटू में है इधर आके डिवाइड हो गया। 1 में कितना इंटू करेंगे 18 होगा, 18, इधर 18 इंटू कर रहे हैं तो हम इधर भी 18 इंटू करेंगे। इसको 2 से काटे 4, इसको 2 से काटे 9, 4 से काटते 4 से काटेंगे 100 को आ गया हमारा 25, 25 इंटू 9 हो गया हमारा 225 रुपीज़। तो हम लोग को ये समझ में आ गया कि Selling Price का डिफरेंस हमारा क्वेश्चन में 18 दिया था, तो इस सिचुएशन में अगर Selling Price का डिफरेंस 18 है मतलब Cost Price हमारा 225 रहा होगा। तो चलिए क्वेश्चन नंबर हमारा 15 हो गया। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 16 की तरफ।
चलिए question number 16, question number 16, a dealer mark his goods 30% above cost price. एक डीलर अपना सामान का दाम 30% ज़्यादा रख रहा है Cost Price से। तो यहाँ पे तीन चीज़ है, एक तो Cost Price मतलब खरीद दाम, Selling Price बिक्री दाम, मार्क प्राइस मतलब एमआरपी जो भी सामान का प्राइस रखा गया है बेचने के लिए। A dealer mark his goods 30% above cost price. एक डीलर अपने सामान का मार्क रख रहा है किससे, Cost Price से, मतलब Cost Price अगर उसका 100 होगा तो 30% मतलब 30 ज़्यादा, मतलब उसका MRP, but allow a discount 15%, मगर डिस्काउंट दे रहा है 15%, 15% डिस्काउंट है। तो देखिए डिस्काउंट हमेशा एमआरपी पे दिया जाता है, मार्क प्राइस पे दिया जाता है, ना Cost Price पे दिया जाता है ना Selling Price पे दिया जाता है। तो जितना भी एमआरपी होगा उसका 15% डिस्काउंट होके हमारा Selling Price पता चलेगा। What profit percent does he make, तो इसको बताना है ये कितना परसेंट profit किया, मतलब Cost Price से Selling Price जितना होगा वो हमारा profit होगा, और हमको निकालना क्या है, profit परसेंटेज। तो यहाँ पे हम लोग को जानना है profit परसेंटेज। तो इसका हम लोग को पहले Cost Price ही नहीं पता, तो लेट मान लेते हैं कि Cost Price हमारा 100 है, उस हिसाब से हमारा एमआरपी कितना हो गया 30% ज़्यादा, तो 100 प्लस 30% निकालेंगे 100 का, तो 100 का 30% हो गया 30 रुपीज़, तो 100 से 30 ज़्यादा मतलब कि 130 रुपीज़, मतलब अगर उसका Cost Price 100 है इस सिचुएशन, अ, इसका मतलब उसका एमआरपी कितना है 130 है। फिर 15% डिस्काउंट है, डिस्काउंट एमआरपी पे दिया जाता है, तो Selling Price कैसे निकलेगा, एमआरपी से डिस्काउंट माइनस कर देंगे तो पता चल जाएगा। एमआरपी है 130, डिस्काउंट है 15%, किसका 130 का, एक इंटू का एक डिवाइड का, कटा 5 से काटेंगे, 5 थ्री जा 15, 5 टू जा 10, और तो कट नहीं रहा है, तो 130 माइनस 3 इंटू 13 हो गया हमारा 39 बाई 2, 39 को हम लोग 2 से डिवाइड करेंगे कितना आएगा, आ, 19.5, तो 130 से 19.5 माइनस कर देंगे तो हमारा आ जाएगा 111.5, 111.5। ठीक है, चलिए तो हम लोग को Selling Price पता चल गया, तो हम लोग का profit निकालेंगे। Profit का फॉर्मूला है Selling Price minus Cost Price. Selling Price है 111.5, इससे हम लोग, अ, माइनस कर देंगे Cost Price 100 रुपीज़ को, तो आगे हम लोग का profit आ गया 11.5, एक्चुअली सॉरी यहाँ ten point one hundred ten point five आया रहा, तो यहाँ हम लोग का आ गया 110.5 माइनस 100 यानी कि 10.5, तो profit हो गया हमारा 10.5। हम लोग को निकालना है profit परसेंटेज, इसका फॉर्मूला है profit by cost price into 100। तो profit है हमारा 10.5, Cost Price हम लोग 100 लेके चले थे, इंटू 100, इंटू का 100 डिवाइड का 100 कट गया, तो हम लोग का आ गया 10.5% profit. चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 16 हमारा कंप्लीट हो गया, क्वेश्चन नंबर 17 की तरफ।
Question number 17, Akash mark his book 20% above cost price but give a discount 8% for cash, find the profit percent. Akash क्या कर रहा है, अपना मार्क कर रहा है, मतलब एमआरपी जो रख रहा है सामान का वो कितना रख रहा है, 20% ज़्यादा रख रहा है, मतलब Cost Price से एमआरपी हमारा 20% ज़्यादा है और 8% डिस्काउंट दे रहा है, मतलब एमआरपी से Selling Price जो है वो हमारा 8% कम है, 8% कम है। तो बताना है फाइंड द profit परसेंट। तो इस सिचुएशन में बताना है कि Cost Price से Selling Price जितना ज़्यादा होगा वो profit हो गया, लेकिन यहाँ पे पूछा profit परसेंट कितना है। तो Cost Price हमको पता नहीं, तो लेट मान लेते हैं कि Cost Price हमारा 100 है। उस सिचुएशन में एमआरपी हम लोग का कितना हो गया, एमआरपी 20% ज़्यादा है, तो 100 प्लस 20% निकालेंगे 100 का, तो 100 का 20% 20 आया, तो 20 रुपीज़ ज़्यादा यानी कि 120 रुपीज़ है एमआरपी। Selling Price क्या है, 8% कम है, है ना, क्यों 8% डिस्काउंट है, डिस्काउंट हमेशा एमआरपी पे दिया जाता है। तो Selling Price हमारा 8% कम है, तो 120 इसे माइनस कर देंगे 8% निकाल के 120 का, इंटू का एक जीरो डिवाइड का एक जीरो, अ, 2 से काटेंगे 5, इसको 2 से काटेंगे 6, तो हम लोग का 120 माइनस सिक्स इंटू एट हो गया 48 बाय फाइव। 48 को हम लोग 5 से डिवाइड करेंगे तो हम लोग का आ जाएगा 9.6, तो 120 माइनस 9.6 कितना आ जाएगा हम लोग का 110.4, ठीक है। तो ये आ गया हम लोग का Selling Price। तो हम लोग को देखना है profit कितना हुआ। तो profit का फॉर्मूला है Selling Price minus Cost Price। Selling Price है हमारा, अ, 110.4 माइनस Cost Price है 100, तो हम लोग का profit हो रहा है 10.4। हम लोग को निकालना है profit परसेंटेज, इसका फॉर्मूला है profit by Cost Price into 100। Profit है हमारा 10.4, Cost Price है बाय 100 इंटू 100, 100 100 इंटू का डिवाइड का कट गया, तो आ गया हमारा 10.4। तो ये पॉइंट में है, चाहे तो इसको हम लोग फ्रैक्शन में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। फ्रैक्शन में रखेंगे तो क्या होगा, जैसे ये पॉइंट फोर है, पॉइंट फोर है मतलब फोर बाय टेन है, टू से कट जाएगा मतलब टू बाय फाइव। तो इसको हम लोग ऐसा भी लिख सकते हैं टेन टू बाय फाइव परसेंट भी इसको लिख सकते हैं, ठीक है ना। तो ये हमारा पॉइंट में आंसर है, ये हमारा फ्रैक्शन का आंसर है। तो बुक में हमारा फ्रैक्शन पे आंसर दिया हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 18, a dealer mark his good 20% above cost but allow 5% discount to the customer. If he sell an article 228, what does he gain on it? एक डीलर क्या कर रहा है, Cost Price से एमआरपी ना ज़्यादा रख रहा है। कितना ज़्यादा रख रहा है, 20% ज़्यादा रख रहा है, 20% ज़्यादा रख रहा है और 5% डिस्काउंट दे रहा है, मतलब एमआरपी से Selling Price जो है वो 5% कम है, ठीक है।
If he sell an article for 228, अगर वो बेच रहा है 228 में, मतलब SELLING PRICE दे दिया 228, what does he gain on it, तो उसको कितना profit हुआ है, कितना रुपया profit हुआ है, मतलब COST PRICE से SELLING PRICE कितना जाता है ये बताना है, ठीक है ना। तो COST PRICE पता नहीं है तो लेट मान लेते हैं कि COST PRICE, आ, हाँ ठीक है, तो लेट मान लेते हैं कि COST PRICE हमारा 100 है, तो एमआरपी हमारा कितना है, COST PRICE से 20% ज़्यादा है, तो 100 प्लस का 20% निकालेंगे 100 का तो आ जाएगा हमारा 20 रुपीज़, तो 100 प्लस 20 हो गया 120 रुपीज़। तो अगर COST PRICE 100 है तो उस सिचुएशन में हमारा एमआरपी होगा 120। फिर इस पर 5% डिस्काउंट है, तो SELLING PRICE कैसे होगा, एमआरपी माइनस डिस्काउंट, एमआरपी हमारा 120 और 5% निकालेंगे 120 का, 5% निकालेंगे 120 का, इंटू का एक जीरो डिवाइड का एक जीरो कटा, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, दो का आधा एक, दस का आधा छः, तो 120 माइनस छः हो गया 114, मतलब SELLING PRICE आ रहा हमारा 114, ठीक है। तो, तो जब हम लोगन COST PRICE को 100 लेके चले थे उस सिचुएशन में SELLING PRICE आ गया 114, लेकिन क्वेश्चन में SELLING PRICE दिया है 228, तो अगर SELLING PRICE 228 होगा तो उस सिचुएशन में COST PRICE कितना होगा ये हमको जानना है। तो SELLING PRICE को इसको 1 कर देते हैं, तो 114 जो वहाँ इंटू में इधर आके डिवाइड हो जाएगा, और हमको ये कितना में कन्वर्ट करना है 228 में, तो इसमें हम लोग 228 इंटू करेंगे, इधर 228 इंटू कर रहे हैं तो इधर भी हम लोग 228 इंटू करेंगे, तो 114 एकम 114, 114 दूनी 228, मतलब 114 का डबल होता है 228, तो 100 इंटू 2 हो गया 200 रुपीज़। तो हमारा SELLING PRICE है 228 और COST PRICE है 200, तो profit कितना हुआ होगा, profit निकाल लेंगे, SELLING PRICE minus COST PRICE, SELLING PRICE है हमारा 228, COST PRICE अगर 200 है मतलब 28 रुपये profit हुआ, तो आंसर हो गया 28 रुपये, ठीक है। तो अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 19। What percent above cost price must a dealer mark his goods so that after allowing it discount of 10% he may still gain 35%? पूछ रहा है एक डीलर अपना सामान का एमआरपी कितना डाले, मतलब COST PRICE से एमआरपी कितना परसेंट अबव रखे, कितना परसेंट ज़्यादा रखे, ठीक है, कि वो अगर 10% डिस्काउंट दे, आफ्टर अलाउंग डिस्काउंट 10%, मतलब एमआरपी से 10% हमारा कम हो, मतलब एमआरपी से SELLING PRICE 10% कम हो, मतलब 10% डिस्काउंट हो, तो उसको 35% गेन हो, 35% profit हो, profit हो गया हमारा 35%, मतलब COST PRICE से SELLING PRICE 35% ज़्यादा है। ये चीज़ हम लोग को निकालना है। तो देखिए हम लोग को COST PRICE नहीं पता, लेट मान लेते हैं कि COST PRICE हमारा कितना है, 100 है, profit 35%, तो profit हो गया 35%, अगर देखते हैं 100 का 35% यानी कि 35 रुपीज़, तो उस हिसाब से SELLING PRICE होना चाहिए। हंड-, अ, कॉस्ट प्राइ-, SELLING PRICE का फॉर्मूला है cost price plus profit, cost price 100, profit हो गया 35, यानी कि 135 होना चाहिए।
यहाँ पे SELLING PRICE MRP से 10% कम है। एमआरपी से, अ, SELLING PRICE से एमआरपी 10% ज़्यादा नहीं है। अगर SELLING PRICE से एमआरपी 10% ज़्यादा होता तो हम लोग SELLING PRICE का 10% निकाल के जोड़ के एमआरपी जान लेते, मगर यहाँ पे क्या एमआरपी से 10% कम है SELLING PRICE। तो हम लोग ये देखेंगे कि एमआरपी और SELLING PRICE के बीच क्या रिलेशन है। तो जितना भी एमआरपी है उससे 10% है कम है SELLING PRICE। तो मान लेते हैं एमआरपी 100 है और 100 का 10% 10 रुपया, 100 से 10 रुपया है, तो ये हो गया हम लोग का एमआरपी और SELLING PRICE का रिलेशन। इसकी मदद से हम लोग को कोई एक चीज़ पता होगा तो हम लोग दूसरा निकाल सकते हैं। हम लोग को यहाँ SELLING PRICE पता है, इसकी मदद से हम लोग एमआरपी निकाल लेंगे। तो SELLING PRICE को यहाँ पता है जो है उसको 1 कर देते हैं, तो 90 जो वह इंटू में इधर आके डिवाइड हो गया। 1 में कितना इंटू करेंगे 135 होगा, 135 इधर 135 इंटू कर रहे हैं तो इधर भी 135 इंटू करेंगे। तो हम लोग आप 5 से काटते हैं, इसको 5 से काटे 18, इसको 5 से काटते दो बार में 10, 27 आ गया। फिर 9 से काटते दो बार में 18, 9 तीन 27, 2 का आधा 1, 100 का आधा 50, 50 इंटू 3 हो गया हमारा 150 रुपया। तो हमको समझ में आ गया कि जब SELLING PRICE हमारा 135 था, इसका मतलब हमारा एमआरपी रहा होगा 150। तो देखिए COST PRICE जब 100 था तो एमआरपी निकला 150। तो COST PRICE, uh, sorry MRP is above then COST PRICE, MRP is above then COST PRICE। MRP COST PRICE से कितना ज़्यादा है, एमआरपी है 150, COST PRICE है 100, यानी कि 50 रुपया ज़्यादा है। हमको ये देखना है कि MRP is above then COST PRICE, COST PRICE से कितना ज़्यादा है, MRP, uh, is above then COST PRICE in percentage, percentage में जानना है, ठीक है ना। तो कितना ज़्यादा है, 50 रुपया ज़्यादा है। COST PRICE हमारा कितना है, 100 है, इंटू 100, इंटू का 100 डिवाइड का 100 कट गया, तो आ गया हमारा 50%। इसका मतलब एमआरपी जो है वो COST PRICE का 50% ज़्यादा है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर का, अ, 19 खत्म हो गया, अब करते हैं क्वेश्चन नंबर 20। चलिए क्वेश्चन नंबर 20 की तरफ चलते हैं। If an article is sold at a profit of 25%, अगर एक आर्टिकल बेचा जा रहा है 25% profit करके, मतलब COST PRICE से SELLING PRICE क्या है 25% ज़्यादा है, इस सिचुएशन में 25% profit हो रहा है। After allowing a discount of 20%, discount 20% है, डिस्काउंट जो है एमआरपी से दिया जाता है, मतलब एमआरपी से SELLING PRICE 20% कम है। Find the mark price of the article, मतलब एमआरपी निकालने के लिए बोल रहा है, ठीक है। If profit figure is 15%, अगर profit कितना हुआ है, मतलब COST PRICE से SELLING PRICE ज़्यादा है 15,000 रुपये, मतलब 15,000 profit हुआ है, ठीक है ना। तो यहाँ पे profit दिया है 25% और पंद्रह हज़ार, मतलब 25% हमारा बराबर है कितना के साथ, पंद्रह हज़ार के साथ। हमेशा Cost Price जो होता है, जब भी याद रखिएगा, Cost Price हमेशा कितना होता है, हंड्रेड परसेंट होता है। तो Cost Price हमारा हंड्रेड परसेंट होता है। हंड्रेड परसेंट निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, ये हंड्रेड परसेंट निकालना है मान लेते हैं, तो ये पंद्रह हज़ार है हमारा twenty five percent, twenty five में कितना इंटू करेंगे कि हंड्रेड होगा, फोर, मतलब हमारा Cost Price हो गया सिक्सटी थाउजेंड। तो Selling Price का फॉर्मूला है cost price plus profit. Cost price हमारा सिक्सटी थाउजेंड, profit हमारा पंद्रह हज़ार, यानी कि Selling Price हो गया सेवेंटी फाइव थाउजेंड। तो इससे हमको Cost Price Selling Price पता चल गया। Selling Price से एम आर पी बीस परसेंट ज़्यादा नहीं है, एम आर पी से बीस परसेंट कम है Selling Price। तो मान लेते हैं कि एम आर पी हमारा हंड्रेड है और Selling Price बीस परसेंट कम, हंड्रेड का बीस परसेंट बीस रुपया, तो बीस रुपया कम यानी कि अस्सी रुपया है। ये हम लोग का एम आर पी और Selling Price का रिलेशन है। इसकी मदद से हम लोगन दोनों में से कोई भी एक चीज़ पता होगा तो दूसरा चीज़ निकाल सकते हैं। हमको Selling Price पता है, हमको एम आर पी जानना है, तो जो चीज़ पता है इसको हम लोग वन करेंगे तो एट्टी जो यहाँ इंटू में है इधर आके डिवाइड हो जाएगा। वन में कितना इंटू करेंगे कि सेवेंटी फाइव थाउजेंड आएगा, सेवेंटी फाइव थाउजेंड इधर सेवेंटी फाइव थाउजेंड इंटू कर रहे हैं तो इधर भी हम लोग सेवेंटी फाइव थाउजेंड इंटू करेंगे। ट्वेंटी से कट जाएगा, ट्वेंटी फोर जा ट्वेंटी फाइव जा, ये तो इससे कटेगा नहीं, तो five into seventy five thousand हम लोग हो गया three hundred seventy five thousand by में फोर है, तो फोर से हम लोग थ्री सेवेंटी फाइव थाउजेंड को डिवाइड करेंगे, तो फोर नाइन जा थर्टी सिक्स बचा हम लोग का वन, ये फाइव, फोर थ्री जा ट्वेल्व, बचा तीन, ये आ गया जीरो, सेवन टाइम्स में हो गया हमारा ट्वेंटी एट, बचा चार, ये आ गया जीरो चालीस, तो ट्वेंटी एट बचा टू ट्वेंटी, फोर फाइव जो हो गया हमारा ट्वेंटी, और ये जो जीरो बच गया यहाँ पर डायरेक्ट चले जाएगा, तो हमारा आ जा रहा है ninety three thousand seven hundred fifty rupees.